जैपूर जहां से रामेश्वर डूडी विधायक है और नेता प्रतिपक्ष भी। लगातार दो चुनाव में भाजपा यहां से ना केवल बुरी तरह से हार रही है, बलकि भाजपा प्रत्याशी तीसरे नमब़ पर रहता है। हालांकि चर्चा ज्यादा राजपूत प्रत्याशी की है। डूडी जाट समाज में लोग प्रिया है। अगर भाजपा ने जाट प्रत्याशी उतारा तो जाट बराबर बंट जाएंगे, इसमें संदेह जताया जा रहा है। क्योंकि डूडी की जाट समाज में काफी पैठ है और समाज भी कॉंग्रेस से जुडाव ज्यादा रखता है। जाट और विश्नुई के बाद सरवाधिक वोट राजपूत समाज के है। राजपूत समाज के नेता भी काफी दावेदारी कर रहे हैं। पश्चिमी राजस्थान में राजपूत समाज भाजपा से काफी नाराज चल रहा है। ऐसे में पार्टी नुखा सीट से किसी राजपूत को टिकट देकर समाज को साधने की कोशिश करेगा। आनंदपाल एंकाउंटर के बाद बीकानेर, चुरू, नागौर्व जुन-जुनू के राजपूत समाज ने काफी आंदोलन किया था। बीजेपी के खिलाफ मूवमेंट भी इनहीं जिलों में ज्यादा एक्टिव है। भाजपा राजपूत को टिकट देकर समाज की नाराजगी को दूर करने की कोशिश करेंगी, वहीं राजपूत समाज को टिकट देने से ब्राहमन, वैशिया, एससी वर्ब भी भाजपा के पक्ष में आ सकता है। नूखा में कनहया लाल जहमवर के निर्दलिय खड़े होने से ब्राहमन, वैशिया वैससी का बड़ा तपका उनके साथ चला जाता है और भाजपा को करारी शिकस्त छेलनी पड़ती रही है। कर दे पाएंगी।